एवरीबॉडी मैं हूँ दीपाली और आपका स्वागत है मेरे इस channel Deepali Srivastava B Y O B में, जहाँ पे आज आज हम बात करने वाले हैं ऐसी कुछ होम रेमेडीज़ घरेलू उपचार जिससे हम अपने Baccho ki Sardi सर्दी फटाफट से दूर हो जाएगी और बहुत ज़्यादा उसे भी आराम मिलेगा और आपको भी आराम मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि बच्चों में सर्दी खांसी जुकाम तो लगा ही रहता है। अगर बच्चा आप न्यू बॉर्न बेबी है तो उसे तो बहुत ज़्यादा छोटी मोटी चीज़ों में सर्दी ज़ुकाम हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। कि बच्चों में बहुत कॉमन है सर्दी खांसी ज़ुकाम। जैसा मौसम बदलता है बच्चों को तुरंत से जल्दी से ये दिक्कत हो जाती है, तो प्लीज़ घबराने की बिल्कुल कोई बात नहीं है। मेरा बेटा अब दो साल से ऊपर का हो चुका है और मैंने ऐसी बहुत सारी चीज़ें फेस करी हैं, तो मुझे पता है कि बहुत दिक्कत होती है मम्मी पापा को। मदर और एज अ फादर ये सब चीज़ें देखना बच्चों के लिए, जैसे नाक बंद हो जाती है उनकी, जकड़न हो जाती है, सर्दी हो जाती है, कफ हो जाता है, बहुत जकड़न हो जाती है, सांस नहीं ले पाते हैं बच्चे, बहुत प्रॉब्लम हो जाती है उनको। तो ये चारों से ठीक हो जाती हैं जल्दी घर में ही। आपको लग रहा है कि आपके बच्चे को सर्दी हो गई है तो बिना कुछ सोचे पहले यस आप डॉक्टर को दिखाइए अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लेकिन उसको दिखाने से पहले एक बार आप इन चीज़ों को ट्राई कर लीजिए, क्योंकि अगर आपको लग रहा है बच्चे को सर्दी हुई है तो आप पहले उसका इंस्टेंट आप उसका उपचार करेंगे, उसके बाद आप डॉक्टर के पास लेके जाएंगे। तो उन उपचारों को देखने के लिए मेरे इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत मदद करेगा आपको ये वीडियो। यकीन मानिए, जब मेरा बेटा छोटा था तो मुझे बहुत दिक्कत होती थी, उसको कोई भी प्रॉब्लम हो जाती थी तो मेरी मदर इन लॉ मुझे कभी बता देती थी तो मैं नहीं ट्राई करती थी, मेरी मम्मी बता देती थी तो मैं नहीं ट्राई करती थी। लेकिन फिर मैंने एक बार वाकई में जब मुझे बहुत परेशान हो गई तो मुझे लगा कि फिर वो मैंने सारी होम रेमेडीज़ ट्राई की और वो वाकई में बहुत बहुत हेल्पफुल रही हैं और आपके लिए भी रहेंगी, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा अपने बेबीज़ पे। तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा, स्किप कहीं पे भी मत करिएगा क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़रूरी है। अगर आपने एक भी पार्ट स्किप कर दिया तो माइट भी आप कुछ भूल जाओ, कोई चीज़ ना देख पाओ तो और आप गलत उसको यूज़ कर लो, तो इसलिए इस वीडियो को बिल्कुल भी बढ़ा के मत देखिएगा। बाकी आप कोई मेरे वीडियोज़ देखिए क्योंकि ये स्पेशली बच्चों के लिए है और बच्चों के लिए कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को।
तो ये है उस सर्दी के लिए जब आपके बच्चे का ज़ुकाम बह रहा हो और ठंडक लगी हो, उसको खांसी आ रही हो, तो ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप एक पैन ले लीजिए या जिसमें आप छौंका देते हैं आप वो ले लीजिए, और उस छौंके में ये मैंने डाला है कड़वा तेल, मस्टर्ड ऑयल, कच्ची धानी जो भी आप कहते हो इसको, तो वो तेल ले लीजिए। और जब ये तेल एकदम खौलने लगे तो इसमें आप डाल दीजिए लहसुन। ये मैंने यहाँ पे लहसुन डाल दिया है और उसके बाद मैं डालूंगी इसमें अजवाइन। आप थोड़ा भी बनाना चाहो तो थोड़ा भी बना सकते हो, मैंने ज़्यादा लिया है क्योंकि मैं इसको पूरी सर्दी अपने बच्चे के रात में लगा देती हूँ सोने से पहले, उसे उससे बहुत आराम मिल जाता है और उसे कफ भी नहीं होता और ज़ुकाम भी नहीं होता, और अगर होता है तो ठीक हो जाता है लेकिन थोड़ा टाइम लगता है। और इसमें मैंने अजवाइन डाल दी और अब मैं इसे अच्छे से खौलने दूंगी। मैं तब तक इसको पकाऊंगी जब तक ये ब्लैक कलर के नहीं हो जाते हैं, और अच्छे से जब ये ब्राउन हो जाएँ और उसके बाद ही इसको छान के रखना होता है। तो ये देखिए यहाँ पे अच्छे से ये भून रहा है, मैं इसे भुनने दूंगी।
ये बहुत ज़्यादा मुझे फ़ायदा किया है और अगर आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए अब भुन चुका है और अब मैं इसको ठंडा गैस बंद करके रख दूँगी और जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा मैं इसको छान लूँगी। छान के उसके बाद आप इसे बॉटल में करके रख लीजिए और रात में रोज़ सोने से पहले बच्चे की छाती पे, हाथ, पैरों के तलवों में और नाखूनों में लगा दीजिए। पीठ में भी आप लगा सकते हो जिससे उसकी सर्दी दूर हो जाएगी। तो ये है मेरा सेकंड उपाय। ये इसलिए है जब बच्चे का एकदम कफ जम गया हो और आप नेबुलाइज़र यूज़ कर रहे हो, एकदम जकड़न है, जब उसका ज़ुकाम ढीला हो तब मत यूज़ करिएगा, क्योंकि ये उसी टाइम के लिए जब बहुत ज़्यादा कफ जमा हो उसके तो ये वो ढीला कर देगा ये। तो इसमें मैंने यूज़ किया है देसी घी और सेंधा नमक का जो एक ढेला आता है, आप वो ले लीजिए। ये मार्केट डिपार्टमेंटल स्टोर या किसी भी पानसारी की शॉप में मिल जाएगा आपको। तो वहाँ पे आप इसको ले लीजिए और ये थोड़ा सा देसी घी या जिस हिसाब से आप लेना चाहते हो ले लो और उसमें ये सेंधा नमक का आप इसको घिस लो अच्छे से। जब तक कि थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा तब तक कि घिसेगा। ये देखिए मैंने इसको यहाँ पर अच्छे से घिस लिया है। और उसके बाद आप इसको जब ये प्रिपेयर हो जाए उसके बाद आप इसे एक चम्मच में लेके रख लीजिए और इसे सिर्फ आपको पसलियों में लगाना है बच्चों की, और कहीं भी मत लगाइएगा, ध्यान से सुनिएगा, पसलियों में लगाना है, लगा दीजिए। उससे क्या है, अगर आपके बच्चे की पसलियाँ चलती है, जैसे कुछ बच्चों को सांस लेने में दिक्कत होती है, उस टाइम भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। थर्ड है मेरा ये आ, दूसरा, ये भी मस्टर्ड ऑयल से बना हुआ है और इसको भी आप सेम जैसे आपने अजवाइन का तेल पकाया था इसको पका लीजिएगा। बस इसमें अजवाइन और लहसुन की जगह मैं इसमें कपूर का यूज़ करूँगी। कपूर एक एंटीबायोटिक होती है जो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, वो सारी सर्दी को खींच लेती है और ये थर्ड और बेस्ट ये भी है और बहुत ज़्यादा वर्क करता है मेरे मेरे बेटे के ऊपर। और जब भी मुझे लगता है कि उसे ठंड लग गई है, मैं सबसे पहले इसे यूज़ करती हूँ। ये काफ़ी हद तक ठंड को खींच लेता है और उसे थोड़ा रिलीफ मिल जाता है। फिर मैं डॉक्टर को दिखा लेती हूँ तो वो बिल्कुल सही हो जाता है। पर आप इसे एक घर के उपाय की तरह से यूज़ करिए, ये काफ़ी काफ़ी अच्छा है। तो जब तेल गर्म हो जाए एकदम, उसके बाद इसको आप साइड में रख दीजिए, तुरंत मत डालिएगा, बहुत ही आराम से इसे यूज़ करिएगा, नहीं तो थोड़ी सी इसमें ये है कि कपूर में जैसे जल्दी सी आग पकड़ लेती है तो इसमें भी ये हो जाता है। तो ठंडा, जब थोड़ा सा तेल ठंडा हो जाए तब आप इसमें कपूर डालिएगा, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत आराम से कपूर पूरी इसमें मिल जाएगी। तो आपने देखा मैंने कपूर को किस तरह से डाला। और अब जब ये तेल हो जाए आप इसे एक कटोरे में ले लीजिए और उसके बाद जब ये थोड़ा सा गुनगुना हो तब आप अपने बच्चे की छाती में, हाथ में, पैरों में और पीछे पीठ में इसको अच्छे से लगा दीजिए। और उसके बाद बच्चे को कोई भी चीज़ जो तीनों मैंने बताई हैं यूज़ करने के बाद हवा में मत ले जाइए या उसे कुछ उड़ा दीजिए और तब उसे सोने दीजिए और रात में इसे यूज़ करिए ताकि वो रात भर सोए और सुबह उसको बहुत आराम मिल जाएगा, काफ़ी रिलीफ मिलेगा उसे ठंड में और जकड़न में। लेकिन याद रखिएगा हवा के कांटेक्ट में बिल्कुल मत आए बच्चा इसको लगाने के बाद।
तो गाइज़ ये था मेरा वीडियो। I hope आपको अच्छा लगेगा और मदद भी करेगा ये। और ऐसे कई वीडियोस मैं अभी पार्ट्स में लेकर के आने वाली हूँ, जिसको देखते रहने के लिए नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिएगा ताकि आपको वीडियो के अपडेट मिल जाए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपके ऐसे पेरेंटिंग रिलेटेड या आपको बच्चों से रिलेटेड कोई भी ऐसा सवाल है जिस पे आप वीडियो चाहते हो मैं बनाऊँ, आप मुझे इस कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी इस पर वीडियोस बनाने के लिए। तो तब तक के लिए बाय, खुश रहिए, इंजॉय करिए, अपने बच्चों के साथ अच्छा अच्छा टाइम इंजॉय करिए। Bye bye.